अलो गाइच गुड मॉर्निंग वेलकम बैक इन मैं ब्लॉग और देख सकते हैं मैं ओफिस के लिए अभी फिराल में निगल चुपा हूँ और अभी इतना जाम है कि देख समें सकते हैं कि यह अभी फिराल में यहां पे एक कोलंबस स्कूल है इंटरनेशने स्कूल जो यहां पर हमेशा भी रहता है चुकि अभी टाइमिंग हो चुका है और यहां अभी अपने बच्चों को सोटने के लिए कुछ पैरेंट्स आये हुए और यहां पे इसके वज़र से थोड़ा सा जाम ज्यादा रहता है और यहां से निकलना पाफि थोड़ा सा टफ लगता है बिलक है और मैं निकलने का कुछिस कर रहा हूं और निकल जाओंगा निकल गया और आगे चल के देखते हैं क्या जाम ऐसे ही है या नहीं है अभी तो फिराल में नॉर्मल है सब आगे की तरफ और देख सकते हैं अभी तो फिराल में यहां से प्रोस हो गया है सब सब जाम निकल गया है और यहां पर एक ठाना है ठाने की जश्ट बगल में से निकलते हैं सब और विजाव खेलमेट सब यहां के जो इस्पूल को बच्चों को चोड़ने आते हैं विदावट हेलमेट अगरा आते हैं खेर कोई ना मियर भाई है इसके वजासे कोई दिक्कत नहीं है वाट अपने सब्सक्ति रखना से यहां पर इसके वजासे निकत हो सकता है तो खेर देखिए मैं क्रोस कर गया आप और आगे भी कुछ ऐसे ही है तो द लेट होए तो यह अच्छी बात नहीं है चुकि ऑफिस के लिए काफी रूल अगरा चेंग भी हो चुका है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है अब निकल गया हूँ तो सोचा की ब्लॉग बनाते हुए निकल निकल गया तो भींड से तो मैं निकल गया और आगे के तरफ अब इस सोसाइटी से होते हुए जश्ट क्रोस हो जाओंगा और बदरपूर बदरपूर से जश्ट गाड़ी पकड़ गया निकल लूँगा तो बन रही है वीडियो में है ऐसे ही और देखते रही है आप सब और लाइक सब्सक्राइब करते रही है और से स्कूल तरफ जा रहे हैं और यहां तमाम गाड़िया खड़ी हुए है चुकि काफी अच्छा मॉर्निंग का काफी अच्छा मॉमेंट रहता है और इस मॉमेंट को हरको इंज्वाइब करते हुए निकलता है जिस फिल्ड में है उस फिल्ड के लिए तो काफी बेटर है और इस मॉर्निंग टाइम जो वाकिंग करने वाले कुछ पिपल है उन सब को मैं बताना चाहूंगा कि कुछ पहले थोड़ा जग कर अपना यह वाकिंग हो रहा करें तो ज्यादा बेतर है इस तरह से मैं इसलिए क्रोस हो रहा हूं क्योंकि थोड़ा जल्दी पर रहेगा इसके सब्सक्राइटि को क्रोस कर गया गली के थृओं तो जैसे कि मैंने इस सुप्साइटि को क्रोस करके जश्ट गली से निकल आया और वो जश्ट आगे बिल गया फिर दिवारे से देख सकते हैं अभी यहां पी एक ही स्कूल है जो आप सब को दिखाओंगा तो स्कूल का नाम साइड में है और जो 1 kg से 10 ताक्या वो लाइन है देखिए यह स्टुडेंट जो है यह सब सर्दार बल्ला भाई पटेल के हैं तो देखिए अब आगे आप सर्दार बल्ला भाई पटेल इस्कूल के पास स्टुडेल इस्कूल काफी 12 तक है देख सकते हैं सर्दार बल्ला भाई पटेल के स्टुडेंट एंट्री कर रहे हैं और मैं इन सब को क्रोस करते हुए आगे के तरफ क्योंकि अभी यहां पर सड़क खोद रखे हैं इसको जैसे दिक्कत वह रहा थोड़ा है हेलो गाइज तो देख सकते हैं हम मैं अभी फिराल में ओभर जिसके उपर हूं जो रेल्वे लाइन का है और यहां अब सब जो रेल्वे लाइन फाटक है यहां पर एक्चली क्या है संडे को मार कर लगता है जब संडे को आएंगे तो काफी जाम यहां से पैदल क्रोस नही फिराल में तो किलियर है देख सकते हैं बिलकुल सांत मावल है इस रेल्वे को पढ़ पार करना पड़ता है हमेशा साम को भी सुबा भी देखी कितना हाइट पर है यह काफी हाइट पर है यह पहाड की तरह लगता है चढ़ना उतरना पड़े में यह काम होता रहता है और यहां पर जो जो मैं बता रहा था यहीं पर आपको मार्केट लगता है आप सबको दिखाऊं कि यह अब जहां पर मार्केट लगता है यह सिर्फ लाश्ट है और संडे मार्केट का और यहां पर अब मार्केट हमारा समात्थ हो गया और चुकि आगे चलेंगे तो अब आप सब इसको मत्रो एक्सप्रेस वे हाइबे मिल जाएगा जो आप सब देख सकते हैं मेट्रो और उसके मेट्रो के पिलर के जश्ट नीचे गाडिया सरपट भाग रही हैं और उसके नीचे गाडिया बज जाम लगा रखें हैं कि यहां से जो नीचे से जाने वाली गाडिया हैं यहां पर जाम लगता है काफी बदर पूर इसका नाम है और ये इतना जाम लगता है कि आपको काफी दिकत होएगा गारी पकड़ने में फ्खेर कोई नहीं स्वधानी से यहां पेचंड बस होगरा लेना है सौधानी से पगड़ा करिए ज्यादा सही रहेगा अब काप पार्स होगरा ठीक हो जाएगा इतना दिन रात आएगी हम आगे हैं अभी पिराल में बदरफूर गौडर जो यहां से तमाम दगा के लिए दिल्ली के लिए बस मिलती है ओर एसे भी आर्टी ही जिनक्ट इनका अर्टी ही नाम है याच हो है तो और यह जुआ आपका मेट्रो किलर है मेट्रो जैस्टिस्टेश्ट आधिस्टा आगे है देख सकते हैं हल्का कथे कलर कदर दिखेर हैं और यह आपका मक्षवायएक्सप्रेस है हाई वे प्लाई ओवर ऊपर होते हुए निगल ला है और यह नीचे आपका बदरपुर मोड़र है बस स्टेंड कि यह आपका मत्रा एक्सपेस हाई वे है और यह आने वाला है और वह मत्रा के तरफ जाने के लिए है कि अलो गाईस तो देख सकते हैं मैं बदरपुर आ यहां और बस लोग पकड़ पकड़ के भाग सके दौट के बस पकड़ रहे हैं जैसे कि मैं इधर जा रहा हूं देखिए यह बस आगे से टर्निंग लेगी और यह टर्न लेकर दुबारा से देल्ली के तरफ जाएगी कि यहीं पर बस आकर इस्टेंड होते हैं देखिए सकते हैं यहां पर बस इस्टेंड हैं अपने लाइन से और जिनको जाना है यहां से साइड़ों कर अराम से निगल रहे हैं कि यह रहा अब तो मत्रा एक्स्प्रेस वे हाई देंगे देखिए तो कुछ ऐसा भाग दोड़ रहता है अभी फिराल में तो सांत है नवजे कि यह बाद आप सुब को इतना यहां जाम मिलेगा कि पैदल चलना मुश्किल हो जाता है क्योंकि आफिस वाले जब जो जाते हैं आफिस के जितने हैं कुछ तो सुबर सुबर निकल जाते हैं आपको 11 बजे तक फुली जाम मिलेगा यहां से लेकर जहां रूड़ेंगे दली में वहां पर बिल्कुल जाम ही जाम मिलेगा पर यहां तो अभी फिराल में हैं आपकी फाली होता है सुबर सुबर का टाइम होता है तो सुबर लोग निकल जाते हैं तो रिकत नहीं पर जहां सारह हाट हुआगे इसके बाद आपका यह रो जाम होना चल हो जाता है तो जैसे आप सब को मैं बताओं कि अभी मैं तो बदर्पूर बॉर्डर टोल्टेक्स के पास पहुंच गया और यहां से अभी एको लूँगा और इको लेकर निकल जाओंगा पलवल के लिए देखिए जो जैसे कि मैं टोल्टेक्स पार कर रहा हूं पैदा ले और यह आपका मत्रो एक्सप्रेस हाइवे है जो यही इसी रास्ते से मेरे को भी जाना है और यह देखिए यह पूलिस वालों की कमी के होजा से एरी ही रिक्सा लगाकर इदर उदर खड़ा कर रखे है से में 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 आप बाट इसका हूं देख सकते ही फिराव में का का था और है कि अभूल वहले तो अपनले कि रहे अपना की विश्राइडा ने ज़िए लेगा अचारत है आज़ आज़ जल्ली आज़ा लेंटी तो रेडी है बस देखो गाइस तो अभी हम लोग आ चुके हैं ओपिस में और यहां पर देखो यह हैं हमारे सेल्समेन मनेश जी और इनसे कुछ पूछता हूँ अभी फिराल में देखिया पूछने से पहले ही बस्ते हैं जो ब्रश्ता उठा लिए हैं यह केमरा है इसके बारे में बताएए कर स्कूछ यह कैमरा है यह इस देखी अब सब कैसे उन्होंने एक छोटा सा एक्स्प्लेंड दिया जीमेट में वीटांड वर्ट्व तो यह हैं जो आप सब को मैंने था अब चलते हैं अटेंडेस लगाने के लिए उबर और देख अटेंडेस लगवागर के निश्या आपते हैं तब तक के लिए बने रहे हैं वीडियो में करें करें शाइलेंट रिमेंच अधिया हाइले प Wahl Madagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagagag報 अब बने चाहभ यद wa S स अवा व हाchen म उब वे हाइले ढहים हुआ हुआ है अगर यह वापस की इच्छा है तो द्राइस तूगाना ज़रू की ज़रू की लेट रहा है, पांच का प्रिजे थी आई कि हमना पांच साट कर रखी है ये झाल है विर साट केति अकिंट झाल है ये कि अ झाल झाल तो देखिए जैसे कि यहां अभी काफी ट्रक पीछे जो केंपी के हाईवे पे जाम कर रखे थे मेरट एक्सप्रेसे पे तो अभी फिराल में किलियर है रात को यह सब चलते हैं तो अभी किलियर है यह सब रोड भी खाली है तो हम लोग काफी श्वीट से निकल रहे हैं और के दरने के बाद हम लोग मत्राराइकसप्रेसवे पे आ चुके है तो कोई दिक्कत नहीं है अब हम आने वाले हैं और डिस प्रम साल ख्राश जाया और पी लोग कॉल पलवल और पलब सी बस अफिस पे पहुंचने वाले था थैकि में आफिस पर जाओं गा और यह सर अपने घ बावजूद भी नहीं होता है और बोलता हूं कि रूप यह तो फिर भी नहीं रुकत Tamara जाते हैं क्या रूपना अराम से अपना जाओ घर पर लेकिन हम धर क्या है कि रूकने पर थोड़ा बền फिद रहता है आरामसे वहीं पर रिलक्स करने लगेंके लेकिन यह है कि आपफिस पे काफी लेड नाइट तक आना पड़ता है उसके बाद आप सुने होने को मिलता है तो खेर हम लोग आ चुके हैं पलवल पलवल में यहाँ आए हैं आपका फॉस्पितल कोसमोस होस्पितल यहाँ पर एपैक्स होस्पितल है और यहाँ पर आप सबको दिखाऊं तो अभी फिरेखराल में हमारा यह रही ए गुपनी कर देख रहा है यहाँ के रुफों में मिलेगा वही हमारा कंपनी है तो चलते हैं कंपनी में अराम से लेटेंगे कोई दिकत नहीं है और सरब कि हां सर क्या कहना चाहेंगे कुछ रात को कैसा रहा सफाराज का अच्छा रहा कोई काई रिस्वांस की जरूरत नहीं है सर का क्योंकि इनकी वाइफ अभी काफी वेट कर रही है कॉल पे कोल मिलाया जा रही है खैर कोई ना तो अब हम चलते हैं ऑफिस पर फिर इसके बाद बात करेंगे तब तक के लिए बने रही है वीडियो में लाइक सब्सक्राइब करते र हैं तो जाने दीजिए अब हम यहां पर खड़े हैं अब हो सामने देख सकते हैं कंपनी है और यह हम मस्ट्रा एक्सप्रेस वेब पर पार करेंगे इस ट्रक को पार होने के बाद बाद फिर आपको सुबह मिलेंगे तब तब के लिए बने रही है वीडियो में लाइक सब्स सोने जा रहे हैं तो सोचा कि मैंने अब गुड नाइट किया जाए और सुबह मिलते हैं और क्योंकि अभी सिस्टम चाल कर रखा हूं तो कोई वह नहीं है तो अच्छी बात है चलिए फिर कल मिलते हैं ओके बाई तो नाइट लब यू